नमस्कार, ओम शांति। दोस्तों, आपके पसंदीदा कार्यक्रम फिट एंड फाइन में एक बार फिर स्वागत है। पिछले एपिसोड में हमने बात की थी ईटिंग डिसऑर्डर के बारे में और आज भी इसी क्रम में हम आगे बात करेंगे। हमारे पास हमारे दर्शकों के बहुत सारे प्रश्न आए हैं खाने पीने की समस्या से रिलेटेड। तो हर बार की तरह आज भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे एक्सपर्ट डॉक्टर सतीश गुप्ता जी। तो चलिए बात करते हैं डॉक्टर साहब से। नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, पिछले एपिसोड में हमने बात की थी ईटिंग डिसऑर्डर के बारे में। आज भी हमारे पास कई सारे खाने पीने की समस्या से रिलेटेड प्रश्न आए हैं, तो आज हम आपसे बात करेंगे। हमारे पास देहरादून से हैं आलोक, जिनकी एज है 40 साल। उनका कहना है कि वो बहुत खाते वक्त बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में खाते हैं, मतलब उनका 5-6 चपाती एवरीडे या बहुत सारा खाना वो खाते हैं और उनके कंपेयर then उनकी एज के लोग उतना खाना नहीं खाते हैं। तो या ये कोई ईटिंग डिसऑर्डर है क्या?
हाँ देखिए, जो जैसे बहुत ज़्यादा खा लेना, एक्चुअली जो हमारा स्टमक है जिसकी कैपेसिटी लगभग 300 ml होती है, 300 ml होती है।
जी। जी जी।
अब ये हमारे पर डिपेंड करता है कि हम किस तरह से हम उसको कैसे भरें, कैसे फिल करें, है ना।
जी।
अगर हम सही ढंग से खाना चबा के खाते हैं, जैसे आलोक जी ने बताया कि वो 5-6 चपाती खा जाते हैं, और हमने तो कई बार ऐसा देखा है, इनका तो शायद 5-6 है, किंतु कई लोग 10-12 चपाती भी खाते हैं।
जी। जी।
मतलब वो गिन के नहीं लेते हैं ऐसे ना, जो चपाती लेते हैं ना बॉक्स में से, तो इस तरह से गिन ऐसे ऐसे उठाते हैं, एक साथ 10 चपाती उठाते हैं और 2-2 3-3 चपाती इकट्ठी खा लेते हैं इकट्ठे, मतलब।
जी। जी। जी।
तो मतलब एक तरह का ये एक तरह का जैसे बिना चबाए, जैसे they are just filling up the stomach, है ना।
जी।
जबकि हमारा जो अगर हम सही ढंग से खाने को चबाएँ तो हमारा जब चबाते हैं तो हमारी सलाइवा जो निकलता है ना, हमारी 3 ग्लैंड्स होती है, parotid gland, submental, submandibular glands, ये सलाइवरी ग्लैंड्स हैं, इनसे लार निकलती है, सलाइवा कहते हैं उसको।
जी।
उसमें एक टाइलिन नाम का केमिकल होता है, एंजाइम होता है, जो कि हमारे जो कार्बोहाइड्रेट है उसको डाइजेस्ट करता है।
जी।
तो 50% कार्बोहाइड्रेट तो यहीं डाइजेस्ट हो जाना चाहिए। और अगर हमने खाना सही ढंग से चबाते हैं तो 100 ग्राम खाना खाया तो 200 ग्राम इसमें हमारा सलाइवा मिलना चाहिए।
जी।
तो 100 ग्राम हमने खाना खाया और 200 ग्राम सलाइवा मिला तो हमारा पेट भर गया।
अगर हम बिना चबाए जल्दी जल्दी खाते हैं तो 200 ग्राम खाना खा लेंगे और 100 ग्राम ही सलाइवा, मतलब खाना पचेगा नहीं।
जी।
जल्दी जल्दी खा लिया, पेट में दांत तो नहीं है, तो फिर वो पेट के लिए उसको स्टमक में उसको डाइजेस्ट करने के लिए बहुत मुश्किल होगी। और कई लोग तो बहुत फास्ट, जैसे इन्होंने बताया कि मैं 5-6 चपाती खा लेता हूँ और फिर भी मतलब मेरे को लगता है और खा लूँ, तो फिर जो है वो 300-400 ग्राम खाना खा लेंगे और जो जूस जो निकलेगा वो 50 ग्राम ही निकलेगा, 25 ग्राम ही निकलेगा, राइट।
जी।
और स्टमक जो है डिस्टेंसिबल है क्योंकि मसल्स का बना हुआ है, अंदर टिश्यू तो है, तो 300 के ज़्यादा खाएंगे 400 ml हो जाएगी, 500 ml हो जाएगी, 600 ml हो जाएगी। कहते हैं भूख को जितना चाहो उतना बढ़ा सकते हो, जितना कम करना चाहो उतना कम कर सकते हो।
जी।
ये हमारे अपने ऊपर है। ज़्यादा खाना मतलब बेसिकली इनसिक्योरिटी का एक साइन है।
जी।
जब अंदर से इनसिक्योर महसूस करते हैं, स्ट्रेस में, जैसे तनाव में होता है ना, जैसे सपोज कोई अचानक से तनाव आ गया, टेंशन आ गई, सपोज आप मार्केट में जा रहे हैं, मार्केट में अनाउंसमेंट आती है, अनाउंसमेंट हो रही है कि अचानक से कोई देखे, कोई मतलब दुश्मन कंट्री ने, एनिमी कंट्री ने कोई मिसाइल छोड़ा है, कौन सी सिटी पे गिरेगा पता नहीं है, और देश में इमरजेंसी डिक्लेयर हो गई, तो मतलब इसका मतलब कुछ भी मार्केट में मिलेगा नहीं, आगे आगे इमरजेंसी आने का मतलब आगे कुछ भी अचानक हो सकता है, हमारे शहर पे मिसाइल गिर जाए, लड़ाई हो जाए, वर्ल्ड वार जैसे वॉर शुरू हो जाए, तो कुछ अवेलेबल नहीं होगा।
जी।
तो क्या करेंगे आप? आप देखेंगे जो भी मार्केट में अवेलेबल है और स्पेशली जो लंबा समय टिक सकती हैं चीज़ें, वो ज़्यादा मात्रा में ख़रीदेंगे, 4-5 गुना 10 गुना रेट पे भी ज़्यादा खरीदेंगे।
जी।
Isn't it? Message क्या जाएगा, जो भी मार्केट में ले लो, खरीद लो। तो हमारे यहाँ भी ऐसा ही होता है। जब हम स्ट्रेस में होते हैं, मुझे कोई भी मानसिक स्ट्रेस है किसी तरह की भी, या इमोशनल प्रेशर है, तो उसमें अंदर से मैसेज आता है जो भी अवेलेबल है खा लो, पता नहीं दिन में मिले ना मिले, अचानक कुछ हो जाए, तो तब आदमी उस स्ट्रेस की वजह से ज़्यादा खाता है।
जी।
और स्ट्रेस की वजह से ज़्यादा भी क्या खाता है, ज़्यादा इसमें ज़्यादा कैलोरीज हैं, high sugary and high fatty food, high creamy food. तो वो अपने अंदर बिटरनेस को कम करने के लिए मीठा खा रहा है और अंदर ड्राइनेस को फील करने कम करने के लिए फ्राइड खा रहा है, या मलाई खा रहा है, या मक्खन खा रहा है, या घी ज़्यादा खा रहा है, राइट, चीज़ ज़्यादा खा रहा है।
जी। चीज़ ज़्यादा खाते हैं।
तो अंदर की जो ड्राइनेस, और जो मैंने थोड़ी देर पहले शेयर किया, लास्ट एपिसोड में शेयर किया था, मूड डिसाइड्स our food, है ना।
जी। जी।
तो हम क्या कितना खा रहे हैं और क्या खा रहे हैं, totally depends on our stress level.
जी।
हमारे मेंटल प्रेशर्स कैसे हैं, हमारे इमोशनल प्रेशर्स कैसे हैं, वो डिसाइड करते हैं।
जी। ये क्या इस वजह से भी होता है कि उनका प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता या न्यूट्रिशन डिसऑर्डर भी कह सकते हैं कैसे?
नहीं, न्यूट्रिशन मतलब बेसिकली वो खाया तो नहीं ज़्यादा, ज़्यादा खा लिया तो वो फिर डाइजेस्ट प्रॉपर चबाया नहीं, तो स्टमक के लिए बहुत प्रॉब्लम है।
जी। जी।
तो वहाँ से अगर इतना ज़्यादा टू मच खा लिया और खा करके फिर हम मान लीजिए वो जो अंदर से जो पेट में इतना पचेगा नहीं, तो फिर आगे जाके वो आगे मूव करेगा, फिर इंटेस्टाइन पे प्रेशर पड़ेगा, पेनक्रियास पे प्रेशर पड़ेगा, लीवर पे प्रेशर पड़ेगा, है ना, उनको हाइपर फंक्शनिंग करनी पड़ेगी।
जी जी
हो सकता है कि वो खाना जो बिना चबाए खाया वो आगे ऐसे ही निकल जाए, उसमें से एब्जॉर्ब ही ना हो, और एब्जॉर्ब होगा तो वो टू मच, अगर हमने उसको डाइजेस्ट कर लिया है एंजाइम से तो टू मच एब्जॉर्ब होगा, ज़्यादा कैलोरीज अंदर जाएंगे, एक्टिविटी उतनी है नहीं।
जी
मैंने ले ली 3000 कैलोरीज, खर्च किए 1500 कैलोरीज, तो 1500 तो बॉडी पे जमेंगी ना, कहाँ जमेंगी? और फैट के रूप में जमेंगे, फैट पेट पे आएगा, थाइस पे आएगा, हिप्स पे आएगा, तो फिर टोटल मतलब हमारा डिस्टर्बेंस पे ओबेसिटी तो आएगी ना।
जी जी
बल्कि ओबेसिटी आ जाने का कारण यही है समाज में, क्योंकि अंदर से इनसिक्योरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, all the time we are in emergency mode, है ना। आजकल के जो बच्चे जो इसमें IT में हैं या इवन अदरवाइज भी, डेडलाइंस बहुत सारी हैं, बहुत ज़्यादा एम्बिशंस हैं, बहुत ज़्यादा पैसा कमा लेने की, बहुत बड़ा बन जाने की, जल्दी से एक्सेल कर लेने की, राइट।
जी जी जी
और डिप्रेशन is another thing, जो ज़्यादा खाने की जो बात है ना, डिप्रेशन में भी हम क्या खुशी ढूंढ रहे हैं खाने के अंदर, है ना, स्वाद में हम खाए जा रहे हैं, है ना, जबकि हमारा पेट भर चुका है।
हम्म जी।
और इसको एक तो ये तो इसको भी हम कहते हैं बुलिमिया नर्वोसा कहते हैं। एक बीमारी और है, बिंज ईटिंग डिसऑर्डर।
जी।
कई बार हमको वैसे नॉर्मली हम ज़्यादा नहीं खाते हैं, कि तो हम जब हमें हमारी चॉइस का फूड मिले, मान लीजिए मेरे को गुलाब जामुन का बहुत शौक है, गुलाब जामुन अवेलेबल है, सामने देखने वाला कोई नहीं है, तो मैं इतने सारे गुलाब जामुन खा लूँगा, मैं तो 1 2 3 4 5 6 7 8 10 तक भी खा लेंगे, जबकि वो बहुत ज़्यादा कैलोरीज हो गए मेरे लिए।
हम्म जी।
एक टाइम में 1500 कैलोरी मैंने खा ली, एक गुलाब जामुन में 150 कैलोरीज है, और टोटल इंटेक मेरी जो होनी चाहिए वो 1500 कैलोरीज है, क्योंकि मैं काम ही 1500 कैलोरी का करता हूँ।
जी।
तो इस तरह से हम जब बहुत ज़्यादा खा लेते हैं तो वो जो है फिर हमारे मोटापे का बेसिक कारण बनता है। तो ये एक तरह का इसको कहते हैं बिंज ईटिंग डिसऑर्डर। और उसके बाद जब खाने को गिल्ट फीलिंग आती है, उसको निकालने की कोशिश करते हैं। तो ये भी हमको देखना है कि हमारी जो आज जो समस्याएं हैं, जैसे इन भाई साहब की समस्या है, आलोक जी की, तो इसमें अपनी साइकोलॉजिकल काउंसलिंग कराएं, क्या कारण है इतना खाते हैं, और अपने आप को समझाएं।
जी। हम्म जी।
अपने खुद काउंसलिंग भी कर सकते हैं कि मुझे कितना मेरा काम है, कितनी मेरी कैलोरीज, डाइटिशियन से, अच्छे डाइटिशियन से मिले कि मेरी कितनी कैलोरीज होनी चाहिए और कैसे मेरे फूड की स्पेसिंग होनी चाहिए। क्या खाली ये इंपॉर्टेंट नहीं क्या खाना है, क्या खाना है, कब खाना है, कैसे खाना है।
डॉक्टर साहब, एक प्रश्न आया है हमारे पास बड़ौदा से वंदना जी का, जो कि 30 साल की हैं। उनका कहना है कि वो खाना खा तो लेती हैं, लेकिन कई बार ये होता है कि 2 घंटे बाद या 3 घंटे बाद उनका वो खाना उनके मुंह में आने लगता है बार बार, या जो भी खाती हैं या चाय पीती हैं वो उनके वापस मुंह में आता है और प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। इसकी वजह क्या है?
सी वंदना जी की जो समस्या है, मैंने शायद किसी एपिसोड में बात की थी इसके बारे में कि वो वही है GERD, gastroesophageal reflux disease.
जी।
ये वाल्व जो है ना, मतलब ये एक्चुअली समस्या जो GERD की समस्या 30 से 40% लोगों को है।
जी।
एक्चुअली हर तीसरे आदमी को ये समस्या है।
जी।
इसका कनेक्शन हमारे मन से बहुत है।
जी।
क्योंकि जो ये पूरा जो हमारी ट्यूब है ना, जो इसोफेगस है, फिर स्टमक से कनेक्ट होती है, फिर आगे ड्यूडेनम में पूरी इनका एक मूवमेंट होता है, उसको पेरिस्टालसिस कहते हैं।
जी।
वो ऊपर से कनेक्ट, हमारा दो प्लेक्सस चलते हैं अंदर से नर्व्स के ना, ऊपर से ब्रेन से ही, जो हमारी पूरी आंतों को मूवमेंट कर कंट्रोल, पेरिस्टालसिस को कंट्रोल करते हैं। ऑर्बेक्स प्लेक्सस और मेजनर प्लेक्सस, उनके होमियोस्टेसिस, उनकी जो है हार्मनी से ही आंतों की मूवमेंट आगे चलती है।
जी।
तो यहाँ पर एक वाल्व होता है, जैसे मैं पहले शेयर किया था, तो वाल्व जब खाना खाते हैं तो वाल्व खुलता है और फिर खाना नीचे पहुँचता है, और जैसे ही खाना नीचे पेट में स्टमक में जाने के बाद वाल्व बंद हो जाता है, टाइट बंद हो जाता है।
जी।
तो और उसके बाद फिर पेट से एसिड निकलता है, एंजाइम निकलते हैं, 3 घंटा उस पर असर करते हैं, फिर आगे खाना जाता है। तो अगर कई बार क्या होता है हमारे जो, और आगे जो है जहाँ से फिर स्टमक के आगे एक हिस्सा होता है पाइलोरस, तो अगर हमारा जो पाइलोरस के एरिया में जहाँ से ड्यूोडेनम शुरू होती है, छोटी आंत शुरू होती है, कई बार इसके जंक्शन पे जो ये पाइलोरस जो मसल है, पाइलोरस जो एरिया है स्टमक का, वो वहाँ पर मसल्स थोड़ी ज़्यादा हाइपर है, ज़्यादा मोटी हो जाती है।
जी।
एक तरह का वहाँ ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, मतलब एक तरह की रुकावट हो जाती है, फूड का पैसेज आगे छोटी आंत में स्मूथ नहीं होता है।
जी।
तो क्या होता है कि वो एक वाल ऊपर का लूज़ है थोड़ा सा, और यहाँ पे आगे टाइट हो गया, मतलब जैसे एक ब्लॉकेज हो गया।
जी।
तो जब वो खाना काफ़ी काफ़ी देर पर स्टमक में पड़ा रहता है, नॉर्मली 3 घंटे बाद आगे जाना चाहिए, पर 3 घंटे के बाद भी 4, 5, 6 घंटे, शाम को भी कई बार ऐसा होता है खाना खाया था ब्रेकफास्ट और रात को मुंह में आ रहा है, शाम को मुंह में आ रहा है बार बार ऊपर, क्योंकि वो स्टमक में पड़ा हुआ है, और वो फिर हमारे वापस रिफ्लक्स, क्योंकि वाल भी लूज़ है, फिर वो ऊपर आता है, मुंह में आता है।
जी। जी। जी।
तो ये इन्हें चेक कराना चाहिए।
तो ऐसी कंडीशन में क्या किया?
एंडोस्कोपी करानी चाहिए।
जी।
या फिर एक बेरियम मील कहते हैं, बेरियम मील स्टडी कहते हैं, एक डाई पिला करके फिर वो एक्सरे करते हैं, फोटो लेते हैं, तो पता लगता है कि उनकी जो स्टमक है उसके ऑब्स्ट्रक्शन तो नहीं है।
जी। जी। जी।
तो ऑब्स्ट्रक्शन है तो उसके अनुसार फिर उसका प्लान करके इलाज करना चाहिए।
जी।
कि उसका फिर डॉक्टर जो GI surgeons होते हैं या गैस्ट्रो एंट्रोलॉजिस्ट होते हैं, उनका इलाज करेंगे।
जी।
बाकी ये समस्या जो है, सारी जो समस्याएं हैं इस तरह की, इसमें मानसिक समस्या काफ़ी ज़्यादा होती है।
जी। जी।
तो GERD में भी और पाइलोरिक स्टेनोसिस के ऊपर वो फंक्शनल स्पैज्म भी हो सकता है कई बार।
जी।
तो इसलिए हमें थोड़ा ध्यान रखना चाहिए इस पर।
जी। जो आपने बोला कि ये एक मानसिक समस्या है, तो इसमें meditation का भी कुछ रोल है?
क्योंकि मैंने जैसे कहा कि सारी सारी जो ईटिंग डिसऑर्डर्स हैं ये सारी ही मानसिक समस्याएं हैं
जी, जी।
कहीं ना कहीं हम अंदर से इनसिक्योरिटी जो महसूस करते हैं, स्ट्रेस महसूस करते हैं, तो हमारा जो है जो एक हमारा जो रिवार्ड सेंटर है, एक भूख का भी अंदर सेंटर होता है जो भूख हमें महसूस कराता है, और एक होता है पेट भर जाने का भी सेंटर, मतलब इसको सेटाइटी सेंटर कहते हैं, अंदर भर जाने का सेंटर, तो वो भी हमें यहाँ से मैसेज जाता है ऊपर, तो हम कहते हैं हमारा पेट भर गया है, है ना कई बार हम क्योंकि अंदर से स्ट्रेस महसूस कर रहे हैं, जैसे मैं थोड़ी देर पहले कहा, इमरजेंसी सिचुएशन, हमेशा ही इमरजेंसी, गुस्सा आ गया, इमरजेंसी सिचुएशन, अंदर से मैसेज गया, अलार्म लग गया, बज गया कि अब कुछ होने वाला है, कुछ खतरनाक सिचुएशन है, तो लगता है कि नहीं जितना खा लें, मतलब you are looking for respite in the food आप फूड में आराम ढूंढ रहे हैं राइट।
जी, जी, जी। जी, जी,
स्ट्रेस यहाँ है, उसके लिए से आपने कहीं झगड़ा होता है तो आप हाथ में हथियार पकड़ते हैं ना ज़्यादा हथियार इकट्ठे करने की कोशिश करते हैं।
जी,
सेम वे है कि अल्टीमेटली स्ट्रेस को मीट करने के लिए ज़्यादा फूड खाते हैं इनसिक्योरिटी को मीट करने ज़्यादा फूड खाते हैं।
जी,
तो ये अगर हम meditation क्या करता है, हमें will to be well देता है, will power देता है टू बी वेल कि हम कैसा फूड खाएं, हम कैसे किस तरह का फूड हम खाएं, कब खाएं, क्यों खाएं, क्या खाएं।
जी,
खाली हमें पेट नहीं भरना है हमें उससे हमारे पूरे बॉडी के ऑर्गन्स बनने हैं, रिपेयर होनी है, डेवलपमेंट होनी है।
जी,
तो हमारा फूड संतुलित होना चाहिए, बैलेंस डाइट होनी चाहिए, low fat high fibre vegetarian food हो, समय पर हो, और मानसिक स्थिति भी कैसी हो खाने में, खाना बनाते समय भी मानसिक स्थिति क्या हो ये हमें सिखाता है राजयोग meditation.
जी, जी,
तो हमने देखा है जो लोग जिनका वज़न जो 100 किलो से अधिक थे, 90 किलो थे, 80 किलो थे, या 105, 110, 110, 140 किलो वाले भी जब इस प्रोग्राम में आते हैं और meditation करना सीखते हैं, राजयोगा मेडिटेटिव लाइफस्टाइल, जिसको हम 3 dimensional health care rajyoga meditative lifestyle कहते हैं, spiritual care, mental care, physical, तीनों का बैलेंस करते हैं तो ऐसे ऐसे लोग 140 किलो वाले भी, वो भी अपना 30, 40, 50 किलो वज़न घटा पाते हैं है ना।
जी। जी,
तो उनका वज़न जब 140 था 90 हो गया, या 105 था 110 था तो उनका घट करके 60 हो गया, 70 हो गया। तो मतलब ये जो, क्योंकि वो उनको कंट्रोलिंग पावर आ जाती है कि जैसे मुझे अपना ब्रेकफास्ट कैसे करना है, मुझे आधा फूड अपना पहले सलाद से भर लेना है, खीरा, टमाटर, जो भी सीजनल वेजिटेबल्स हैं उनको पहले आधा पेट भर गया, उसके बाद स्प्राउट खा लिया, उसके बाद मैंने चपाती, एक चपाती थोड़ी सब्जी खा ली, है ना।
तो या मैंने दलिया खा लिया, साथ में दही ले ली थोड़ी सी, तो पेट भर गया ना।
जी।
तो मेरा कितना 50% तो मेरा स्टमक इसी से भर गया। तो मेरी फूड की रिक्वायरमेंट कितनी रही, थोड़ी सी रही ना, जहाँ से एनर्जी मिलने वाली है। तो फाइबर जब पेट को क्लीन करेगा, आंतों को साफ सुथरा रखेगा। और मैंने खाया थोड़ा सा, सिमिलर लंच में भी ऐसा ही हुआ, पहले ये सब बोल लिया, फिर मैंने सलाद खा लिया, आधा पेट भर लिया, उसके बाद एक चपाती या दो चपाती सब्जी खा ली, पेट भर गया।
जी
शाम को भी ऐसे ही, शाम को भले एक दो चपाती खाते हैं, पर शाम को तो कम से कम खाना चाहिए। कहते हैं ना सुबह have a breakfast like a prince, lunch like a king and dinner like a miser
जी।
और लाइक ए बेगर, थोड़ा सा खाना चाहिए।
डॉक्टर साहब, हमारे पास एक प्रश्न आया है वर्तिका का। वर्तिका लुधियाना से हैं और उनकी एज है 28 साल। उनका कहना है कि उन्हें अक्सर जो मिट्टी है या चौक ये खाने की आदत है और उन्हें मन करता है कि वो कुछ ऐसी चीज़ें खाएं, तो ये किस वजह से होता है?
सी, इस प्रॉब्लम को पाइका कहते हैं।
जी।
तो इसमें क्या होता है कि अंदर से ऐसे ईटिंग एक साइकोलॉजिकल ये प्रॉब्लम है कि इसमें अंदर से अर्ज होती है कि ना, तो जैसे चौक खाने की दिल करती है, या घड़े का टुकड़ा होता है ना, उनको देख के बहुत इच्छा होती है इसको खाएं, या मिट्टी खाने को दिल करे, तो ऐसी फीलिंग आती है।
जी जी जी
पर यूजुअली प्रेगनेंसी में ज़्यादा देखा जाता है, जब प्रेगनेंसी होती है तो उस समय अंदर के हार्मोन्स इस तरह के निकलते हैं जिसकी वजह से दिल करता है। तो कई बार जैसे कुछ ऐसी खट्टी चीज़ें खाने को दिल करता है, किंतु कई बार नॉर्मल, मतलब नॉर्मल जिनको प्रेगनेंसी के बगैर भी ऐसा फील हो सकता है।
जी।
और इसमें अपना अपना कुछ हार्मोन्स का टेस्ट करा लेना चाहिए, स्पेशली थायराइड का टेस्ट करा लेना चाहिए, और अपने कैल्शियम का टेस्ट, विटामिन डी का टेस्ट करा लेना चाहिए, B12 test करा लेना चाहिए।
जी।
देख लेना चाहिए कि इसमें कहीं ना कहीं हमारी जो कैल्शियम कमी तो नहीं है या विटामिन डी तो कम नहीं है। तो ये बॉडी की रिक्वायरमेंट हो सकती है जिसकी वजह से हम लोग अर्ज होती है वो गलत चीज़ खाने की।
जी। जी जी जी।
पर यूजुअली प्रेग्नेंट लेडीज़ को होता है, और वो जैसे प्रेगनेंसी वो भी 3, 4, 5, 6 महीने के आसपास ही ज़्यादा होता है, एंड then disappears अपने आप ही, हार्मोनल चेंजेस की वजह से होता है।
जी। जी जी।
तो it's not a permanent disease.
जी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने आज खाने पीने की समस्याओं का meditation से क्या कनेक्शन है इस बारे में बताया, साथ ही खाने पीने की आदतों, हैबिट का हेल्थ से क्या कनेक्शन है ये भी आपने बताया। धन्यवाद डॉक्टर साहब।
नमस्कार।
तो दोस्तों, आज हमने बात की ईटिंग डिसऑर्डर के बारे में। तो उम्मीद करते हैं कि आज डॉक्टर साहब ने जो जानकारियाँ खाने पीने से रिलेटेड समस्याओं के बारे में आपको दी वो आप सभी को बहुत ही उपयोगी लगी होंगी। साथ ही आप अपने ईटिंग हैबिट्स को जानेंगे और अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखेंगे।
अगर आपके भी स्वास्थ्य से जुड़े कोई प्रश्न है तो नीचे दिए गए ईमेल आईडी पर आप हमें मेल कर सकते हैं। साथ ही आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो फिट एंड फाइन में आज इतना ही। नमस्कार।